कि कम से कम इधर के बहाने आपने काका स्री को ही सम्मान देना सुरू कर दिया और स्विपाल जी सच मुझ मैं जब आपको देता हूं तो मुझे मा भारत का द्रिश से याद आने लग जाता है आप जैसा अनुभवी ब्यक्ती सच मुझ हर बार छले जाते हैं बार बार अप्मानित होते हैं क्यों इतना उनका अपमान कर रहे हैं मुझे इसी नहीं लगता है देखे मैं सही बता रहा हूं मैं जब स्विपाल जी को देखता हूं विचारे सम विसम परस्तितियों में जिस उसके साथ रहते हैं उनको देखता हूँ तो मुझे महाभारत का दिर्षे याद आने लगता है। देखो मैं एक सामाने बैखती और हर एक के साथ बहुत सब भावना के साथ पेस आता हूँ। सम्मान जनक विवार करता हूँ। सब का साथ और सब के विकास की बात करता हूँ। लेकिन मैंने कह दि के बहाने आपने काका श्री को ही सम्मान देना शुरू कर दिया और श्रीपार जी सच मुझ में जब आपको देता हूं तो मुझे मा भारत का द्रिस्ट याद आने लग जाता है आप जैसा अनुभवी बेखती सच मुझ हर बार चले जाते हैं बार बार अप्मानित होते हैं आपके अनुभव आपके संघर्सों का लाग समझवादी पार्टी को नहीं लें चाहिए और अरे आप चिंता मत करिये देखे हम उनका सम्मान करते हैं वो हमारे बरिष्ट सदस्य हैं और उनको जो है इस सम्मान मिलना भी चाहिए जैसे आपसे मिलता हूँ वैसे मैं उनसे मिलता हूँ और क्यों नहीं मिलेंगे वार वार मिलते हैं उनकी स्कूर्टी भी उनको दी जाने चाहिए और चाजा को भी अपने स्वाविमान को बनाए रखना चाहिए मौद है लेकिन मैं एक बार बार जानना चाहता है मौद है एक और प्रकंड चो इनों ने इस दोरान उठाया जब पुरी दुनिया फुरा बेस यूपी के अंदर आया था हाँ आपने आखिर क्यों इतना उनका अपमान कर रहे जाए मुझे इसी नहीं लगता है देखे बैसे ही बता रहा हूँ मैं जब सुपाल जी को देखता हूँ विचारे सम विसम प्रस्तितियों में के साथ रहते हैं उनको देखता हूँ तो मुझे महा भारत का द्रिश से याद आने लगता है और मैं उनके कह सकता हूँ और बहुत साथ सहज द्रिश से उनका जो सरल सुभाव है तो उस सरल सुभाव के नादे मैं आपको यार देलाने चाहता हूँ देखो जादा अपमान को करना बंद कर दे सम्मान देना सुरू करें और उनको उनकी गर्मा के अंड़ों को करना चाहिए करेंगा थादा बंद कर देखो जादार देखो जादा है